बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पेज नंबर 65 अभी स्टार्ट करते हैं। बुलियन एक्सप्रेशन क्या होता है और Boolian Algebra के कवानीन। बुलियन एक्सप्रेशन जो है, इसमें जब हमारे पास एक से ज़्यादा ऑपरेटर्स होंगे तो उनका भी हम ट्रुथ टेबल बना सकते हैं। जैसे कि या तो हो ए और बी, ठीक है, ए एंड बी ऐसे भी हो सकता है, ए नॉट बी नॉट. इसी तरह से P R Q, P and Q, P not Q not. तो ये तो सिंपल हो गए। अगर हम ये कहें कि और भी हो रहा हो और एंड भी हो रहा हो और नॉट भी हो रहा है, यानी मिल के अगर हो रहा, यहाँ पर ये देखिए मैंने लिखा है पी नॉट डॉट क्यू, यानी कि पी नॉट हो रहा है, नॉट ऑपरेटर हो रहा है और साथ में डॉट भी हो रहा है, यानी एंड भी हो रहा है। और अगर प्लस होता तो हम कहते हैं कि और हो रहा है। तो अगर दो काम इकट्ठे हो रहे हों तो उसको हम बुलियन एक्सप्रेशन में किस तरह से करेंगे कि ये देखें, पहले पी का इसने कर लिया, पी पहले ट्रू था तो पी नॉट क्या होगा, फॉल्स होगा, पी ट्रू फिर P not false, P false not लेंगे तो ट्रू हो जाएगा, अगर फॉल्स होगा तो नॉट लेंगे ट्रू हो जाएगा। ये फोर इसलिए लिखें क्योंकि फोर क्यू के साथ आगे इसका काम करना, ये हमने पी नॉट वाला काम कर दिया, पी नॉट ले लिया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, इस पी नॉट की जो आंसर है उसका क्यू के साथ हमने एंड लेना है। और एंड किस सूरत में ट्रू होता है, जब दोनों ट्रू हैं। जब दोनों ट्रू हैं तो रिजल्ट क्या है, ट्रू। बाकी तीनों कंडीशन में आप देख लो फॉल्स है। तो इसमें और बाकी जो पीछे आपने काम किया इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। फ़र्क ये है कि इसमें दो अब आप ऑपरेटर्स यूज़ कर रहे हो, नॉट भी यूज़ कर रहे हो और एंड भी यूज़ कर रहे हो, तो और भी आ सकता है। अगर सारे मिलाकर आप यूज़ करेंगे इसको आप बुलियन एक्सप्रेशन में शो कर सकते हो। नेक्स्ट है Boolian Algebra के कवानीन। तो आज के लिए आपका पहला कानून ही है जो कि है कानून मुबादला या commutative Law. इसमें ये जो ऑपरेंड्स होते हैं वो अपनी जगह तब्दील करेंगे, ऑपरेटर वही रहेगा। जैसे ए एंड बी को हम क्या लिखते हैं, A dot B is equal to B dot A, dot वही रहेगा, सिर्फ ए और बी ने अपनी जगह चेंज कर लिया। जहाँ पर ए था वहाँ पर अब बी है इक्वल के बाद, और जहाँ पर बी था इक्वल के बाद वहाँ पर ए है। इस तरह से और का जो है commutative Law क्या होगा, A plus B is equal to B plus A, plus वही रहेगा, ए की जगह पे क्या आ गया इक्वल के बाद बी, और बी की जगह पे क्या आ गया इक्वल के बाद ए। तो आगे जो लॉज हैं वो आपके क्योंकि आज के टास्क में नहीं आते तो वो हम कल डिस्कस कर लेंगे। अब ये जो पिछला पेज है इसमें से कुछ थोड़ा सा रहता था, पिछली वीडियो में रिकॉर्ड नहीं हुआ, कि ये आर की इनपुट्स हैं, आर ये पी है, ये क्यू है, ठीक है। वीडियो थोड़ी सी ब्लर आ रही है, आप बुक से टैली करो इसको। दोनों ट्रू हैं तो ट्रू है, पहला ट्रू है दूसरा फॉल्स है तो भी ट्रू है, पहला फॉल्स है दूसरा ट्रू है तो भी ट्रू है। और में किस सूरत में फॉल्स होगा, सिर्फ जब दोनों फॉल्स होंगे तब ये फॉल्स होगा, या फिर जब दोनों ज़ीरो होंगे तब ज़ीरो आता है। और को आप कैसे लिखते हो, पी आर क्यू या फिर पी प्लस क्यू से। और एंड वाला मैंने पहले आपको बता दिया, ठीक है जी, थैंक यू.